Hello everyone, welcome to our channel Udaan sapno ki. बेटा आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ की हिंदी की वर्कशीट रचनात्मक लेखन, यानी कि कुछ लिखना होगा रचना करके, मतलब खुद सोच के। वर्कशीट नंबर 6 जो कि आपकी डेट 19 अप्रैल की है। चलिए स्टार्ट करते हैं। दो बैलों की कथा के माध्यम से प्रेमचंद ने कृषक समाज और पशुओं के भावनात्मक संबंध का वर्णन किया है। तो दो बैलों की जो कथा है वो आपको पता ही है, दो बैलों के ऊपर स्टोरी है। लास्ट वर्कशीट में हमने थोड़ा सा देखा था। उन्होंने यह भी बताया कि स्वतंत्रता सहज नहीं मिलती, उसके लिए संघर्ष करना पड़ता है। यानी कि उन दो बैलों को बांध रखा था उन्होंने, अगर वो कोशिश नहीं करेंगे, कोशिश करने पर ही आपको स्वतंत्रता मिलती है। स्वतंत्रता आज़ादी जो है वो आपको आसानी से नहीं मिल सकती। जो कोरोना है बेटा, तालाबंदी मतलब जो लॉकडाउन है, काल में आपने स्वतंत्रता के महत्व को अच्छे से समझ लिया होगा, है ना। तो ये कोरोना काल चल रहा है, इसमें तालाबंदी यानी कि लॉकडाउन जो है, लॉकडाउन लगा, उसमें हम सब अपने घरों में बंद रहे, तो उस हम समझ गए होंगे कि भाई हमारे लिए स्वतंत्रता कितनी ज़रूरी है। तो लिखिए कि कोरोना तालाबंदी के समय आपको और आपके परिवार को कौन-कौन सी असुविधाओं या दिक्कतों का सामना करना पड़ा और आपने उनका निवारण कैसे किया। तो बेटा इसके लिए क्या है, आप कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी आपने लॉकडाउन में देखा, समझा, सोचा। मैं अपने हिसाब से बता रही हूँ, आप इसमें कुछ ऐड भी कर सकते हैं, कुछ छोड़ भी सकते हैं। देखिए लॉकडाउन जब लगा, एक साल होने वाला है कोरोना की बीमारी को, तो लॉकडाउन में देखिए कितनी सारी प्रॉब्लम हुई। लॉकडाउन में लोग अपने घरों को छोड़कर दूसरी जगह गए, गाँव में गए, शहरों में रहने वाले लोग। धीरे धीरे क्या हुआ, उनके पैसे जो थे वो ख़त्म हो गए, आय जो थी वो उनकी खर्च हो गई, उनके पास खाने पीने के लिए पैसे नहीं बचे। लॉकडाउन हुआ, बिल्कुल बंद हो गया सब कुछ, कोई कहीं जा नहीं सकता था, किसी को कोई बीमार है तो वो हॉस्पिटल तक नहीं जा सकता था, ये कंडीशन आ गई थी, है ना। धीरे धीरे फिर क्या हुआ, हम सब एक साथ घर में रहने लगे। स्टार्टिंग में हम बहुत मज़े किए, सबको बहुत अच्छा लगा, है ना। लेकिन बाद में क्या हुआ, बाद में धीरे धीरे वो चीज़ें हमें प्रॉब्लम क्रिएट करने लगी, है ना। तो अब आप देखिए, फिर क्या हुआ, लॉकडाउन ख़त्म हुआ। लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद ज़रूरी जो चीज़ें थी वो सेवाएं जो थी वो स्टार्ट कर दी गई। लेकिन सरकार ने क्या बोला कि आपको 2 गज की दूरी बना के रखना है, सैनिटाइज़र यूज़ करना है, मास्क लगाना है, है ना। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो स्टार्ट कर दी गई। लेकिन हमने बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। बीमार हुए, डॉक्टर के पास नहीं जा सकते थे, खाने पीने का सामान ख़त्म हो गया, लोग, लोग पैदल ही अपने घर जाने लगे। तो चलिए अब हम इसका आंसर एक बार देख लेते हैं। ये मैंने आंसर लिखा है, आप इसके अलावा और कुछ आंसर भी लिख सकते हैं, ठीक है। कोरोना संकट देश के लिए, मानव के लिए बहुत ही बड़ा संकट है। हम कोरोना के बारे में कुछ महीने पहले ही समाचार में पढ़ते या सुनते आ रहे थे, क्योंकि कोरोना दूसरी जगह हुआ था पहले। यह कभी सोचा नहीं था कि हालात ऐसे हो जाएंगे कि हम घर में कैद होकर रह जाएंगे। कोरोना आए हुए साल भर हो गया है ना, लास्ट टाइम अप्रैल के आसपास आया था।
एक साल में लोगों की ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई। सब इधर से उधर हो गया। हम घरों में कैद होकर रह गए। शुरुआत में लॉकडाउन लगा तो हमने यही सोचा कि कुछ दिन की बात है, सब सही हो जाएगा, इस समस्या का हल निकल आएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, कोई हल नहीं निकला और हमारी जो समस्याएँ थी वो बढ़ती ही चली गई। शुरुआत के दिनों में घर में कैद होकर अच्छा लगा, सुकून भरा समय बिताकर अच्छा लगा। हम सब परिवार वाले एक साथ थे, किसी को कहीं आने जाने की जल्दी नहीं थी, कोई भाग दौड़ नहीं थी। जैसे जैसे समय बढ़ता गया समस्याएँ बढ़ने लगी, क्योंकि परिवार में आय का साधन नहीं था, चिंता बढ़ी, रोजगार बढ़ी, लोग बेरोजगार हुए। इसी वजह से लोग शहर से गांव की तरफ भागे, बिना किसी साधन के पैदल यात्रा की। रिश्तेदार दोस्त आपस में मिल नहीं पा रहे थे, बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई स्टार्ट हो गई थी, है ना। इस दौरान क्या हुआ, हमने दो गज की दूरी का पालन किया, साथ ही साथ ही क्या किया, मास्क लगाना ज़रूरी था, हाथों को सैनिटाइज़ करना भी ज़रूरी था। इसी दौरान बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। लोग बीमार होने पर भी डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे थे, खाने पीने का सामान भी ख़त्म होने लगा था। लॉकडाउन ख़त्म भी हुआ पर कुछ नियम बनाए गए, ज़रूरत की सेवाएं शुरू हुई, मास्क और दूरी ज़रूरी हुई, कई समस्याएं आईं और उनका समाधान भी हुआ। कोरोना की वैक्सीन भी आ गई और 24 घंटे की सुविधा देकर सभी को वैक्सीन लगाई जा रही है। हम इन मुश्किलों हालातों से भी जीत जाएंगे, है ना। तो बेटा यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आप इसमें और कुछ भी लिख सकते हैं, बहुत ऐसा हो सकता है आपने और भी प्रॉब्लम्स का सामना किया हो, फेस किया हो, तो वो आप सब लिख सकते हैं आप अपने हिसाब से। यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी काम कर पाएँ। Thanks for watching.